तस्वीरों का जिक्र किया, मुझे लगता है तस्वीरे बहुत कुछ बोलती है अपने में इतना मैं जरूर बोलूँगा कि लोगज़ शक्ती पार्टी रामविलास के मौजूदा बिहार में राजनितिक घटना चक्र को देखते हुए कई सारी चिंताएं, कई सारे कंसरंस हम लोगों के रहे हैं ये कंसरंस और जादा तब बढ़ जाते हैं जब कोई अधिकरे जानकारी सामने नहीं आती है मीडिया के माध्यम से कई तरीकों के क्यास सामने आते हैं कई तरीकों की संभावनाएं सामने आती हैं पर हकीकत क्या चल रही है ये सही जानकारी जानना जरूरी था पिछले दो-तिन दिन से इसलिए मैंने इस बात को स्पष्ट किया हुआ था कि जब तक अधिकर जानकारी नहीं आती है तब तक इसके उपर बियान बाजी करना अगर-मगर के प्रशनों के जवाब देने का कोई म रमपर्क में था ये जानकारी जरूर प्राप्त हो रही थी कि कुछ चीज़ें हैं जिसको लेकर जो सुक्भुगाहट है वो सही है आज उन तमाम विश्व पर मेरी भारतिय जंता पार्टी के राष्टिय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी केंद्रे ग्रह मंत्री आदनी आम उनके द्वारा भी एश्योरेंस कई विश्यों पर दिया गया है कई विशे हैं जिस पर विस्तार में हम लोग की चर्चा हुई लगबग आदे घंटे तक ये बैठक चली है हर मुद्दे पर हम लोगों ने चर्चा की है ये चर्चाएं अभी और आगे भी चलेंगी लोग स सवा का चुनाओं भी सर पर है सीटों को भी लेकर कई और विशे हैं जिसको लेकर चर्चा होनी है आज की तारीक में मैं इतना मैं जरूर कह सकता हूं कि परिस्तितियां गडबंधन को देखकर बोलें तो काफी सकारात्मक है लोग जन्शक्ति पार्टी रामविलास के जितन सवा चुनाओं में उसके बात लाता अप नतीश कुमार पहले पहले ये क्लियर तो हो जाए कि मुख्यमंत्री जी इदार आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं कब आ रहे हैं जैसा मैंने कहा कि अगर मगर पे प्रश्णों के उत्तर देने का कोई आचित नहीं है फिर अगर मगर का सीफा दे देते हैं और जब इदर आने की अपचारिक घोष्णा कर दी जाती है पार्टी उस पर भी अपना रुख आज जितने भी कंसर्ण्स में आधनिय के इंद्रे घ्रह मंत्री जी के समक्ष भारती जंता पार्टी के रश्टी अद्यक्ष जी के समक्ष रखने गया एक सहियोगी के नाते ही मैं वहाँ पर गया था एक सहियोगी के नाते ही मुझे आश्वासन दिया है और आने वाले दिनों में जैसा मैंने कहा कि जैसे जैसे परते और खुलेंगी जैसे जैसे चीजे और सामने आएंगी तथे और सामने आएंगी उसके अधार पर पार्टी क्या सवाल यह पुना अगर-मगर से जुड़ा हुआ सवाल है